सबसे तेज दौड़ने वाले पवन चीते की मौत, मृत अवस्था में आधा हिस्सा बाहर तो आधा हिस्सा नाले में पड़ा मिला। खबर श्योपुर से है, जहां कूनो नेशनल पार्क में पवन नाम के नर चीते की अचानक मौत की खबर निकल कर आई है। कूनो में चीता पवन का शव एक झाड़ियों के बीच नाले में मृत अवस्था में मिला है। मॉनिटरिंग टीम ने डॉक्टर को सूचना दी। प्रथम दृष्टया डॉक्टर ने परीक्षण उपरांत मौके पर ही मौत की पुष्टि कर दी है। कूनो नेशनल पार्क में अब 12 वयस्क और 12 शावक बच्चे हैं। कूनो नेशनल पार्क में कुनबा बढ़ाने को लेकर काफी खुशी मनाई जा रही थी, लेकिन अब भारत की धरती पर सबसे तेज दौड़ने वाला पवन चीता कूनो नेशनल पार्क के एक बड़े बाड़े में मृत अवस्था में पाया गया है। ये पवन चीता नामीबिया से 17 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर लाया गया था। पहले खेप में सात चीते आए थे, जिसमें यह पवन सबसे तेज दौड़ने वाला चीता था, जो कि कूनो नेशनल पार्क से कई बार कूनो की सीमा लांघ कर भी जा चुका है और कई बार इसे ट्रैकुलाइज करके भी लाया गया है। आपको बता दें कि इसी महीने में ये चीते की दूसरी मौत है। इसके पहले मादा चीता गामिनी के एक शावक की मौत हुई। गामिनी के शावक की मौत 29 जुलाई बताई जा रही है। प्रेस नोट 5 अगस्त को जारी किया गया, जिसकी मौत का कारण रीढ़ की हड्डी में फ्रैक्चर होना बताया गया है। आज पवन चीते की मौत होगी, जिसको लेकर प्रेस नोट जारी किया गया है, जिसमें मौत का कारण आधा हिस्सा पानी में डूबना बताया गया है। जो हिस्सा पानी में डूबा था उस हिस्से में घाव भी थे। अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ये खुलासा हो पाएगा। अभी तक कूनो नेशनल पार्क में जितने भी शावक और वयस्क चीतों की मौत हुई है, उनकी मौत का कारण कूनो प्रबंधक पीएम रिपोर्ट आने का हवाला देते हैं, लेकिन आज तक किसी भी पीएम रिपोर्ट को विभाग द्वारा खुलासा करके जानकारी नहीं दी गई। मॉनिटरिंग टीम ये दावा करती है कि ये चीते सभी निगरानी में हैं, लेकिन इस तरह चीतों की मौत ये दर्शाती है कि मॉनिटरिंग टीम सिर्फ कूनो नेशनल पार्क में हाथ पे हाथ रखी बैठी हुई है, क्योंकि घटना के काफी दिनों बाद मॉनिटरिंग टीम को चीतों की मौत या घटना का काफी दिनों बाद पता लगता है। देखिए श्योपुर से संवाददाता अमित कुमार श्रीवास्तव की खास रिपोर्ट।